नमस्कार, मैं किशोर कुमार, ग्रामीण मीडिया पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम पहुँचे हैं खंडेला पंचायत समिति का एक गांव है चौकड़ी, वहाँ हम पहुँचे हैं और यहाँ एक ऐसे घर परिवार में यहाँ पहुँचे हैं कि उनके जो मम्मी पापा है दोनों का निधन हो चुका है। एक ऐसे परिवार से हम आपको मिलवाएंगे जिनके ऊपर बहुत बड़ी समस्या आई है। चार बहनें बताई जा रही हैं और माता पिता है दोनों का, उनके उससे ऊपर से साया उठ चुका है। उन परिवार से हम मिलेंगे। काफ़ी सामाजिक संगठन है आगे आ रहे हैं इनकी सहायता करने के लिए। पूरे परिवार से हम मिलेंगे। क्या खंडेला पंचायत समिति का चौकड़ी गांव है ये और चला से चार किलोमीटर की दूरी पर ये गांव है। और ये देखो परिवार के ये चार बच्चियां बैठी हुई हैं। इनके पापा की मृत्यु हो गई थी, अभी बताया जा रहा है दो जनवरी को, दो जनवरी को, और इनकी मम्मी की पहले ही मृत्यु हो चुकी थी। और अभी ये चार बच्चियां हैं, आप देख रहे होंगे। और अभी इनके साथ ये इनकी दादी जी बैठी हैं। और परिवार के सामने आर्थिक संकट बहुत ज़्यादा आ गया है कि अभी घर में कमाने वाला कोई भी नहीं बचा है।
दस साल तो एक मम्मी नो।
हाँ जी।
अब दो दो तारीख ने वो खत्म हो।
अच्छा, कितनी बहनें हैं?
ये तो चार लड़की से।
अच्छा अच्छा, भाई नहीं है?
नहीं।
अच्छा, बताया जा रहा है कि घर में चार, इनके अलावा चार पुत्रियां हैं उनके, और उनके अलावा भाई भी नहीं है। घर में कमाने का कोई साधन नहीं है आजीविका का, और माता पिता का दोनों का साया इनके ऊपर से उठ चुका है। और आप देख रहे होंगे ये चार बहनें हैं, बड़ी बड़ी बहनें है, ग्यारहवीं क्लास में पढ़ती है।
कि माताजी का निधन तो दस साल पहले हो चुका था और अभी पिछली दो जनवरी को इनके पिताजी का भी हृदयघात के चलते हुए निधन हो गया है। तो ये बच्चियां, चार बच्चियां थी जो अनाथ हो गई हैं। इनका आर्थिक संकट इतना ज़्यादा है कि इनके ऊपर मतलब दुखों का पहाड़ टूट चुका है। अपने समझ सकते हैं तमाम तरह के सामाजिक संगठन हैं वो आगे आ रहे हैं। हमारी तरफ से गांव वालों ने, सर्व समाज सर्वधर्म के लोगों ने एक ग्रुप बना रखा है हरिराम जी राहत कोष में। उसमें भी अच्छी खासी रकम तो नहीं बोल सकते क्योंकि जो इनकी क्षतिपूर्ति है वो तो शायद ही ऐसी राशि से कभी पूरी नहीं होगी। बाकी अच्छी कोशिश हमने करी है। तमाम तरह के उदयपुर वाटी से, झुंझुनू से, सीकर से, हर सांगलिया धूनी से, हर तरह से सामाजिक संगठन आगे आ रहे हैं इनकी मदद के लिए। और आपका चैनल है, आपका तहे दिल से शुक्रिया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप यहाँ तक पहुँचे। नहीं तो गरीब बच्चियों की आवाज़ आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा कि जो भी संगठन है वो आगे आएँ और इन बच्चियों का मतलब सहारा बने।
मकसद ये है कि इन गरीब बच्चियों का, उनके जिनके ऊपर से माता और पिता का दोनों का साया उठ चुका है, हमारे चैनल के माध्यम से जितने भी ऑडियंस इस खबर को देखेंगे, इस न्यूज़ को देखेंगे, वो अपनी ओर से जितनी भी उनकी ओर से सहायता बन सकती है वो सहायता करेंगे और इस परिवार को संबल प्रदान करेंगे, इनकी आर्थिक मदद हो सके। क्योंकि बूंद बूंद से कहते हैं ना कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। थोड़ी थोड़ी अगर हम सभी मिलकर सहायता करेंगे, क्योंकि बताया जा रहा है कि काफ़ी सामाजिक संगठन है वो आगे आए हैं, आगे आकर इन्होंने उन्होंने काफ़ी सहायता भी की है इन लोगों की। और लेकिन मेरे यहाँ आने का मकसद यही था कि इन बच्चियों के लिए जिनके माता पिता का साया उठ चुका, भाई भी नहीं है परिवार में, और अभी ये इन अपनी दादी माँ के साथ रहकर अपना जीवन यापन कर रही हैं। सभी लोग अगर हम मिलकर थोड़ी थोड़ी इनकी सहायता कर देंगे तो इनका ये जो आर्थिक संबल है और इनकी पढ़ाई अच्छी तरीके से हो जाएगी। आगे क्या होगा वो तो सब कुछ भगवान के और भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है, लेकिन हमारी ओर से थोड़ी थोड़ी सहायता कर दी जाएगी, वो इनको बहुत कारगर साबित होगी। तो डिस्क्रिप्शन में आपको फ़ोनपे नंबर मिल जाएंगे, इन्हीं के परिवार के फ़ोन पे नंबर मिलेंगे। लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी से मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है कि आप जितनी भी हो सके दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, जितना भी आपसे जितनी भी सहायता हो सके इस परिवार की सहायता आप करें। इसी परिवार का फ़ोनपे नंबर दूंगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे तक शेयर कर दें, जिससे कि जिनके पास भी ये खबर पहुंचे वो लोग आगे आकर इस परिवार की मदद करने के लिए आगे आएँ। और आज की इस ज़माने में बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये डोनेट करना कोई बड़ी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि लोग वैसे दिन में सौ पचास रुपये तो खर्चा कर ही देते हैं, लेकिन सौ सौ पचास पचास बीस बीस रुपये से इन परिवार को इतना आर्थिक संबल मिल जाएगा कि इनको आगे अपना जीवन यापन करने में समस्या नहीं होगी, आर्थिक संबल मिल जाएगा, पढ़ाई करने में दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ये बूढ़ी माँ जिन्होंने अपने बेटे को भी खो दिया है और ये छोटी छोटी बच्चियां हैं, आप देख रहे होंगे, बताई जा रही हैं, ये चार बच्चियां हैं और ये इनकी दादी जी हैं। इनकी माता जी का स्वर्गवास हो गया था, वो तो दस साल पहले हो गया बताया जा रहा है। उसके बाद में अभी दो जनवरी को इनके पिताजी हैं वो भी इस दुनिया से चले गए हैं। छोटे छोटे बच्चे हैं, लेकिन अभी इनका पालन पोषण ये माता जी कर रही है, इनकी दादी जी हैं। अब आप समझ सकते हैं कि ये अपने बेटों को तो इन्होंने खो ही दिया है, अपने पूरे परिवार को खो दिया है, अब इन बच्चों की जिम्मेदारी इनके ऊपर आ गई है। इस उम्र में ये कहाँ कमाने के लिए जाएंगे? मेरा चैनल के माध्यम से ये न्यूज़ बनाने का इतना ही मकसद है कि इनकी सहायता के लिए इनकी अच्छी पढ़ाई हो सके, आगे जाकर ये क्या बने क्या नहीं बने वो तो भगवान के और भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है, लेकिन थोड़ी थोड़ी करके हम इनकी मदद कर सकते हैं। काफ़ी सामाजिक संगठन भी आगे आए हैं, काफ़ी इनकी सहायता भी हुई है। इनके ऊपर आज दुखों का पहाड़ टूट चुका है, तो इनके संबल हम सभी मिलकर अगर इनको हम संबल देंगे तो ये बच्चियाँ आगे अच्छे पढ़ भी लेंगी और इनका परिवार का भी अच्छा आर्थिक संबल, आर्थिक जो स्थिति है वो सुधर जाएगी। तो मेरे चैनल के माध्यम से सभी से ये निवेदन है कि जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यहाँ फ़ोन पे नंबर मैं इस नीचे गूगल पे नंबर और फ़ोन पे नंबर और पेटीएम नंबर मैं नीचे यहाँ इसमें डिस्क्रिप्शन में डालूँगा। जो भाई भी इस वीडियो को देखे और वो ज़रूर से ज़रूर अपनी ओर से इन बच्चियों की सहायता के लिए ज़रूर से वो इसमें अपना डोनेट करें, जितनी हो सके ज़रूर सहायता करें। यही मेरा इस यहाँ न्यूज़ बनाने का मकसद था, क्योंकि ये गरीब परिवार है। अभी ये देखो, ये बच्ची रोने भी लग गई है, क्योंकि जिनके ऊपर से मम्मी और पापा का दोनों का साया उठ जाता है वो इस दर्द को देख पाता है। तो मेरे न्यूज़ बनाने का सबसे बड़ा मकसद यही है, जहाँ तक जो भी लोग इस खबर को देख रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और Phone pay number, Google Pay number मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जितना हो सके इस परिवार की ज़्यादा से ज़्यादा सहायता करने की कोशिश करें। मेरे ये न्यूज़ बनाने का यही मकसद है।
आप जैसे चैनल के माध्यम से यही बताना चाह रहे हैं कि जो चीज़ हो गई वो तो अपने किसी से नहीं, उसकी भरपाई तो नहीं हो पाएगी, लेकिन अपने पास यही है कि अपने पॉकेट मनी में से अपने आर्थिक सहयोग जो भी कर सकता है बच्चियों की, क्योंकि ये जो उम्र होती है सोलह सत्रह अठारह और दस आठ साल की जो उम्र है चार बच्चियों की पढ़ाई की एज है, उसमें क्या भटकना ज़्यादा हो जाता है। और कई प्रकार के लोग होते हैं समाज में जो ये चाहते हैं कि ऐसी बच्चियों को मतलब आगे से वो समझ रहे हो आप जो भी बात है, तो वो ऐसी चीज़ें हम ये गांव वाले भी कोशिश यही करेंगे भाई हमारे पास जितना भी होगा तो कोशिश ये करेंगे कि हर संभव हर कोशिश प्रयास इनके लिए हमेशा के लिए रहेगा।
बिल्कुल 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 सर।
इवन then यहाँ तक कि इनकी शादी तक भी हम पूरे गांव वाले सपोर्ट करेंगे। और बस यही कहना चाहूँगा मैं।
जहाँ तक भी मेरी आवाज़ आ रही है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और शेयर भी करें। इसके साथ साथ यहाँ डिस्क्रिप्शन में और फ़ोन वीडियो के नीचे आपको मोबाइल नंबर मिल जाएंगे, फ़ोनपे, गूगल पे और पेटीएम नंबर मिल जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा इस परिवार की सहायता करें, क्योंकि इनके मम्मी और पापा दोनों का इनके ऊपर से साया उठ चुका है। चार बच्चियां हैं, छोटी छोटी बच्चियां हैं, ज़्यादा बड़ी बच्चियां भी नहीं हैं। ग्यारहवीं क्लास में पढ़ रही हैं, आठवीं, दसवीं, नौवीं क्लास में पढ़ रही हैं। अपनी दादी माँ के साथ रहकर ये अपना जीवन यापन कर रही हैं। इनके ऊपर बहुत बड़ा पहाड़ ये टूटा है, लेकिन अगर हम सभी मिलकर इनकी आर्थिक सहायता कर सकते हैं तो इस परिवार का भी आर्थिक कल्याण हो सकता है, इनकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत हो सकती है। मेरा सभी से निवेदन है, जितना हो सके उतना आप इनकी सहायता ज़रूर करें। और।